दोस्तो आज की डेट में हर कोई अपने डॉक को बहुत ही साफ सुत्रा और फ्रेश रखना चाहते हैं दोस्तो मोस्ट अबला टैम होता है यह है कि आप अपने डॉक्स को अपने पास अपने बिस्तर पे अपने रूम पे अपने घर पे आराम से रखना चाहते हो विडाउट एनी इरिटेशन की कभी का बार होता है कि उनके जो कोट होता है उनका जो बाल होते उन पे बहुत दर्टी स्मेल होता है या फिर स्टिकीनेस और इलिनेस होता है तो इससे बहुत थोड़ी बहुत इरिटेशन और मतलब गंदीगी लगती है तो वो सब को कैसे एव और बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है वीडियो को अगर आप एंड तक नहीं देखोगे तो पूरा नहीं समझ पाओ गया आप वीडियो को एंड तक देखने तो दोस्तों मोस्ट अब टाइम डॉक्स के कोट में गंदी की आने की में कारण होती है कि वो एक्साइज करने के लिए दिन में दो टैम बाहर जाते है वाकिंग पे जाते है तो धूल मिटी जो है उनके कोट पर ना जमे लेकिन उनके कोट के जो जर्य है वहाँ पर धूल मिटी रह जाती है और जो वह बंग जब मुव्मेंट करते वह धिरे घर पे या फिर बाहर वह जगे मतलब जमी देती है और उससे bad smell या irritation अपने dog को भी और आपको भी उसको पकनने में थोड़ा rough उसके बाल लगेंगे और उसके बाल इस कारण से धीरे-दीरे खराब भी हो सकते हैं तो इसको avoid करने के लिए सबसे बैतर हिमालाया का फ्रेश कोट यह देखे आप हिमालाया का फ्रेश कोट यह 150 ml है और इसका प्राइज लगबख मुझे पड़ा 220 तो 220 रुपीज इसका प्राइज है इसको इस्तेमाल ऐसे करना है कि यह spray टाइप होता है यससे आप धक्तन खोल लेंगे और आप यसे spray कर सकते आपनी डॉप के कोट पर आपने बालों पर कोट करेंगे और उसको gently किस रफ कर देना है तो इससे क्या होता है इससे बहुत बहुत बैतरी जुन्दर खुशगो आती है और आपका जो डॉक का इरिटेशन इचिंग यह इसमें ऐसे कुछ चीज़े है जो कि उसके टिक्स आगा रहो तो टिक्स को भी मतलब इचिंग से उसको बचाता है कभी कबर क् डॉक्स को कई पर गंदेगी हो तो वह जगे बार-बार इचिंग करता रहता है तो वह इचिंग से भी इचिंग टैप की इरिटेशन से भी यह स्प्रे आपको बचाएगा तो दोस्तों यह है वह स्प्रे हिमालाया का फ्रेश कोट 150 ml 220 रूपीस का है आप इसको यूज कर सक अगर आपको बाद में जानना है उन सबको तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को अगर पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं तो मिलते नेक्स वीडियो पर तब तक के लिए टेक क्यार आफ यूओन और पैट थेंक्यों सो मच